Good morning class. बेटा हमारा chapter MS Access an introduction चल रहा था, तो यहाँ पे मैंने डाटाबेस की डेफिनेशन बताई थी और उसके बाद कंपोनेंट ऑफ डाटाबेस मैंने क्लियर करवाया था। अब डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में समझाने जा रहा हूँ। तो ये होता क्या है, इसको शॉर्ट में डी बी एम एस बोलते हैं। Database management system is a software that provide all necessary tools to user, user to help him categorize data into a database. यानी कि डाटाबेस एक डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, एक सॉफ्टवेयर है कि जो कि हमें डाटा को ऑर्गेनाइज करने में मदद करता है। तो इसके जो, अ, पॉपुलर जो डी बी एम एस हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे ओरेकल है, एस क्यू एल है, अ, सर्वर और मैनी मोर और सारे हैं, ये सारे, अ, डी बी एम एस में आते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके जो एडवांटेज हैं, फ़ायदे क्या-क्या हैं इसके, तो पहला जो है वो D B M S, D B M S stands for database management system. Reduce the duplication of data, ये जो डाटा का डुप्लीकेट करते हैं उसको कम करता है। D B M S remove the inconsistency, मतलब जो, अ, असुविधाएँ हम दे, हमें होती हैं ना, उसको रिमूव करता है, यानी उनमें कटौती करता है, कमी करता है। उसके बाद है D B M S, uh, facilitate data sharing, data sharing के लिए आपको फैसिलिट, फैसिलिटीज़ देता है। नेक्स्ट है इसका D B M S ensure the data security, data की सिक्योरिटी देता है, यानी सिक्योरिटी का मतलब है कि आपका डाटा सेफ है। D B M S ensure data integrity, integrity में भी ये क्या करता है, हेल्प करता है। जैसे D B M S places the restriction on the data entered in the specific field, यानी कि अगर हम एक फील्ड का डाटा दूसरे फील्ड में, अ, एक्सेस करेंगे तो नहीं हो पाएगा वो, ठीक। उसके बाद इसी का एक पार्ट है MS ACCESS. तो ये क्या है, MS ACCESS भी एम एस ऑफिस का ही एक पार्ट है। तो MS Access is a software design by the Microsoft for creation maintain of database. It is based on relational database model, hence it is also known relational database management system, R D B M S इसको शॉर्ट में बोल सकते हैं। तो इसके आगे ये स्टार्ट कैसे किया जाता है, तो ये तो सब इजी है कि start all program, Microsoft Office और M, MS Access 2007। एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये डाटा क्रिएट करना, ये तो प्रैक्टिकली है, बड़ा आसान है। जैसे हम एम एस वर्ड में फ़ाइल क्रिएट करते हैं वैसे ही है, इसमें कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। मेनली मैं इसके जो, अ, डाटाबेस के जो विंडो है उसमें क्या-क्या होता है वो मेनली मैं बताने जा रहा हूँ। तो पहली चीज़ इसमें आती है टेबल, इसके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो पहली चीज़ है टेबल, दूसरी है query, query stands for question, मतलब क्वेश्चन। तीसरी चीज़ इसमें आती है फॉर्म। तो यानी कि जो विंडो होती है उसके ऑब्जेक्ट क्या है, पहला है टेबल, दूसरा है क्वेरीज, तीसरा है फॉर्म, चौथा है रिपोर्ट। रिपोर्ट आई होप कि सभी जानते होंगे। जैसे जो प्रिंटेड, अ, डाटा होता है, ठीक है, उसकी जो है कि रिपोर्ट दो जी, हमें रिपोर्ट दो जी, हमें रिपोर्ट कार्ड जैसे बोलते हैं, तो रिपोर्ट कार्ड, अ, अ, क्या है, या मार्कशीट है हमारी, तो वो हमारी रिपोर्ट बताता है किस सब्जेक्ट में कितने हमारे मार्क्स हैं। या कोई, अ, रिपोर्टर है, न्यूज़ रिपोर्टर है, तो क्या है कि किस टीवी से है या किस उससे है, तो उसकी रिपोर्ट वो देता है। या आप, आपने कोई टेस्ट करवाया है तो उसकी ब्लड रिपोर्ट, ठीक है, आपकी शुगर की रिपोर्ट, या जो भी कोरोना रिपोर्ट जो लेटेस्ट चल रहा है तो वो रिपोर्ट है कि मतलब उसके बारे में दिया रहता है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, बीपी, अ, कितना है, क्या है, ये सारी चीज़ें। वैसे ही स्कूल की रिपोर्ट में आपका मार्क्स वगैरह किस सब्जेक्ट में कितने, उसका रिपोर्ट कार्ड भी बोला जाता है कि क्या रिपोर्ट है जी। उसके बाद है नेक्स्ट चीज़ पेजेस। तो pages are use to add, edit, view data on a table with a internet browser. Internet browser से हम इसमें एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है macros. Macro are small program use to automatical and repetitive task, मतलब जो काम भी ऑटोमेटिकली करना हो उसके लिए होता है ये। मॉड्यूल्स क्या होता है, modules are the programming code written in MS Access database. जो प्रोग्रामिंग कोड होता है उसको इसमें, हम्म, मॉड्यूल्स बोला जाता है। उसके बाद है ओपनिंग ए डाटाबेस। कोई भी डाटाबेस को ओपन करने के लिए क्या है, सबसे पहले ओपन में जाएँगे, जो भी आपने फाइल बनाई है उस पर डबल क्लिक कर लो या फिर ओके कर दो, एंटर कर दो। तो ये इतना ही था इस चैप्टर में। ये सेकंड पार्ट भी हो गया। कल ये वाले चीज़ें कराई थी, आज आपको ये ट्रू फॉल्स करने, इसकी मैं पिक आपको सेंड कर दूंगा। तो इसमें इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।